खबर है उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर से। देश भर में व्यापार उद्योग इस बार कोरोना की भेंट चढ़ गया है। ऐसे तो सभी उद्यमी परेशान हो गए हैं, लेकिन कपड़ा उद्यमी के लिए दोहरी मार की परिस्थितियां बनी हैं, क्योंकि उन्होंने लग्नसरा के दिनों में तैयार किए कपड़े बिके नहीं हैं और उनसे बकाया पेमेंट के लिए थोकबंद व्यापारी बार बार वसूली कर रहे हैं, जिसको चलते छोटे व्यापारी निराश हैं। वह चाहते हैं कि सरकार उनके लिए आर्थिक पैकेज की घोषणा करे।
पिछले साल की तरह इस वर्ष भी कपड़ा कारोबार कोरोना संक्रमण के कारण चौपट हो गया। कपड़ा व्यापारियों ने होली के बाद संलग्न की बड़ी उम्मीद संजोई थी, उस पर कोरोना संक्रमण के कारण पानी फिर गया। कोरोना कर्फ्यू लग जाने से सारा कारोबार चौपट हो गया। लगनसरा भी बेकार साबित हुआ। अब व्यापारी हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं। व्यापारियों का कहना है कि दुकानें पर सामान भरा पड़ा है, उसका ब्याज भी नहीं निकल रहा। कई व्यापारियों का कहना है कि दुकान का खर्च और श्रमिकों का वेतन भी निकालना मुश्किल हो रहा है। सरकार अपना टैक्स वसूल रही है, लेकिन कोई राहत नहीं दी जा रही है। कोरोना संक्रमण का कपड़ा व्यापार पर सीधा असर पड़ा। कपड़ा व्यापारी को भारी आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है। व्यापारी चाहते हैं कि सरकार उन्हें बिना ब्याज के ऋण दे या सब्सिडी वाली कोई योजना घोषित करे। उल्लेखनीय है कि हाल ही में सरकार ने रिटेल और थोकबंद व्यापारियों को MSME sector में शामिल करने की बात कही है। इसका सीधा लाभ व्यापारियों को भी मिलेगा।